अस्सलाम वालेकुम फैमिली, कैसे हैं? ये देखिए आज हमारे घर पे क्या बना है। प्रॉन्स बना है एकदम, दानिश ने फ्रेश फ्रेश सुबह में लाया था। और ये पॉम्फ्रेट है। और मैं आपको दिखाना चाहती हूँ, ये देखिए मम्मी ने मुझे ये गिफ्ट किया है उमरा <laughs> उमरा से आने के बाद ये गिफ्ट किया।
आने के बाद मम्मी अच्छे से मारेगी।
दिखाना नहीं चाह रहे थे पर अभी कैसे कट करेंगे, मैं तो वीडियो में ही डाल रही हूँ। ये ये आने के बाद मुझे गिफ्ट किया, मम्मी की तरफ से गिफ्ट है उमरा से आने के बाद। ये चूड़िया सोने की अच्छी है ना, कमेंट करके बताइए कैसी है। <laughs>
टेस्ट करके बता कैसा लग रहा है।
मेरा फेवरेट ही है।
उसको मुंह में पानी छूट रहा है।
अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह हमेशा आप सबों को अच्छा और खुश रखे। किसी की कोई तकलीफ हो तो अल्लाह अपनी रहमतों से उन तकलीफों को ख़त्म करे। हर घर को, हर इंसान को खुश व आबाद रखे। ये चैनल मैंने बच्चों की तालीम के लिए निकाली हूँ। उन बच्चों के लिए पैसे दिए जाते हैं जिन बच्चों को आगे पढ़ने के लिए पैसों की ज़रूरत है, और आपको दिखाया भी जाता है। आप देख लो और ये आपको सही और अच्छा लगे तो इसे सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो और चैनल आगे करने में मदद करो। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल करीम अपने सबों को जज़ाए खैर देंगे और अपने सबों की गैबी मदद भी करेंगे इंशाअल्लाह। आज मैं बना रही हूँ, मैं अब काम शुरू कर रही हूँ नाचनी की रोटी और बैगन की शाक Tilkut वाली। जो जो चीजें लाएगा वो मैं पका के आपको दिखाऊंगी। आप देख लो, बेटा बेलापुर में गया है मच्छी और झींगा लाने। चलो, नाचनी के रोटी के लिए जैसे आप उन चावल के लिए पानी लेते वही हिसाब से पानी लेने का। एक कटोरी पानी तो दो कटोरी आटा जाता है। अब ये पानी रखी हूँ, इसमें जाएगा थोड़ा सा नमक, नमक हस्बे जायका अपने टेस्ट के मुताबिक। ये थोड़ा हींग जाएगा दो चुटकी। एक पाव चम्मच चाय की अजवाइन गया। अब इसको उबाल आने लगा। अब इसमें जाएगा आटा, सेम चावल की तरह ही भूनने की है। गैस को मैंने बंद कर दी। अब इसको ऐसा डाव से या कविलते से या चम्मच से घोटने का, यानी आटा मिक्स हो जाता है।
ये देखो अपना अच्छे से हो गया। जितना अच्छा अपन उसलोनी लेते हैं सेम चावल की तरह, उतनी ही रोटी कितने भी दिन रखो नरम रहती है। एक दिन एक रात बाहर रख सकते हो, उसके बाद फ्रिज में उठा के रखने की और खाते वक्त गर्म करके लेने की। अब इसको ठंडा करूंगी और फिर मलूंगी। देखो आटे को एक जगह, अब इसको थोड़ा थोड़ा पानी लेके नरम करने का। देखिए अब इसको नरम करूंगी और आपको दो रोटियां भून के दिखा रही हूँ। ये देखो आप, थोड़ा सा और हाथ से मलने का आटे को और उसका गोला बनाने का। आप चाहे तो इस जगह अब गोला बन गया ना, इस जगह आटा लेने का, उसी का आटा कौन सा भी ले सकते हो, मगर उसी का लिए तो अच्छा। नाचनी का आटा लेने का या तेल लगाने का और उसको बेलन से बेलने का। ये मेरी प्रॉपर रोटी गई हुई है जो आप देख लो, नाचनी की भी प्रॉपर रोटी गई है जो बेली हुई भी है और हाथ पर की भी है, मगर आज मैं बनाऊंगी हाथ पर रोटी। नाचनी अपने लिए इतनी फायदेमंद है मेरे बच्चों। अभी गर्मी निकली है तो गर्मी में ठंडक भी है और कैल्शियम इतना बढ़ता है। एक चौथ रोटी छोटे बच्चों को देते रहो हर दिन, बहुत अच्छी उसकी लंबाई वगैरह होगी, बहुत अच्छा होता है। डॉक्टर ने बताए थे हाजिक को, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसकी खीर भी बना के हाजिक को हमेशा खिलाई। जैसे अपन बच्चों को छोटे पेज वगैरह किसी भी चीज़ की बनाती थी है ना, वैसे मैंने इसकी खीर बना के हमेशा खिलाई। मैं ठंडी में उसको जवाड़ी गेहूं की ऐसी देती थी और गर्मी में नाचनी देती थी। देखो ऐसा करने का, आप चाहे तो इस जगह बेल सकते हो, मगर मैं हाथ से जल्दी होता है ना, इसलिए हाथ से भूनती हूँ। इसके फायदे आप सर्च करो और देखो, बहुत फायदे हैं। डॉक्टर बताते वो बात अलग, और यूट्यूब पर भी बहुत डॉक्टर लोगों ने ही दिए हुए। इसके साथ कोई भी चटनी लगाओ और खाओ तो भी ये रोटी अच्छी लगती है, मीठी लगती है रोटी। और इससे वजन कम बढ़ता है, गेहूं से चावल से वजन ज्यादा बढ़ता है, इससे जवारी से कम होता है वजन। ये देखो अपनी बड़ी सी रोटी हो गई। तवा गरम गरम करने रखी हूँ।
तवा गरम करने का और उसको कपास से या अपने कपड़े से थोड़ा सा तेल लगाने का या घी लगाने का, जिससे रोटी चिटकती नहीं तवे को। ये नॉन स्टिक नॉन स्टिक नहीं है तवा, इसका सब गया हुआ है, सादा हो गया। बिस्मिल्लाह। हाँ, दूसरा गोला बना दी। ये देखो अपनी रोटी हो गई। इस जगह चाहे तो आप कविलते से भी रोटी पलट सकते हो, मगर मुझे आदत है मैं हाथ से पलटती हूँ। अब उसी तरीके से दूसरी रोटी भूनूंगी। ये पहली रोटी सिर्फ पूरी होने तक मैं आपको दिखा रही हूँ और बाकी के नहीं दिखाऊंगी क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाएगा। अब देखो अब दूसरी तरफ उसको पलट दी। ये देखो अब ये अगर ऐसी नहीं फूली तो अपने हाथ से उसको फुलाने का, मगर अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी फूल रही है तो हाथ देने की जरूरत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है मेरे रब का, जो भी बनाती हूँ पहले से वो अच्छा और सही और टेस्टी आता है, क्योंकि इसी पर मैंने गुजर बसर की, अपने बच्चों को बड़ा किया अल्हम्दुलिल्लाह। अब एक बच्चा चीफ ऑफिसर है, एक बेटी सीनियर इंजीनियर है अल्हम्दुलिल्लाह I T में। हिम्मत हारने का नहीं, हमेशा आगे बढ़ने का और तवक्कल रहने का। तवक्कल में अल्लाह भी साथ देता है अल्हम्दुलिल्लाह। वो अपनी रोटियां हो गई बड़ी बड़ी, लास्ट रोटी अपनी। अपन खाना खाने तक टाइम रहता है तो उसको ऐसा ढक के रखने का, यानी वो नरम रहती है। और किसी को करक चाहे तो बगैर उसलों लिए नीचे ही उसको कच्चे पीठ से, कच्चे यानी आटा लेने का, उसमें थोड़ा सा गर्म पानी डालने का और उसकी करक करक रोटी भुनने की। मगर हमारे घर में ऐसी रोटी पसंद करते हैं। और इसी रोटी को आपको करक करनी है तो तवे में डालने का और अच्छे से उसको करक करने का खाते वक्त बहुत टेस्टी रहती है रोटी और घुटने के लिए बहुत फायदेमंद है। ये बैगन है तीन सौ ग्राम और कांदे दरमियानी साइज के दो है और दो मिर्ची मैंने ऐसे टुकड़े करके डाली हूँ, छोटे छोटे टुकड़े जो बगैर तीखी वाली है। और इसमें एक बड़ा चम्मच तेल भर के डाली हूँ। तेल आप कम ज्यादा कर सकते हो। इसमें मैंने अभी एक चाय की चम्मच खाली खाली नमक डाली। नमक Tilkut में रहता है, उस हिसाब से थोड़ा कम डालने का सब्जी में, क्योंकि Tilkut का भी नमक हो जाता है। ये देखो ऐसे टुकड़े करके काट रही हूँ। पहले इसको ऊपर की डंडी काटी, ये देखो मज़ेदार लगते हैं। दरमियानी साइज के टुकड़े थे, छोटे छोटे टुकड़े कभी भी टेस्टी रखते हैं जिसमें Tilkut बराबर मिलता है, और बड़े टुकड़े डालने से उतना Tilkut उसमें जज्ब नहीं होता। ऐसे काटने के देखो मैंने दिखाई, ऐसे ही काटो। अब ये छोटा है तो इसका ऐसा की देखें, छोटा बैगन है तो उसको आधे साइड से तीन टुकड़े यानी छह टुकड़े एक बैगन के। प्याज ऐसा ही थोड़ा नरम करने का, बस ज्यादा लाल नहीं करने का, वो अपने बैगन पकने तक हो जाता है बराबर एकदम। और मेरे घर मैके में टमाटर Tilkut में इसमें नहीं डालते, मगर मैं डालती हूँ। मेरी माँ नहीं डालती थी, अभी डालती कि नहीं पता नहीं, क्योंकि ज्यादा तो जाना आना रहता नहीं। अब खुद बड़ी बूढ़ी हो गई थी, मैके कहाँ जाना टाइम मिलता है। अब बच्चों में जो अपने अपने हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं कभी सुकून से है, उनके लिए भी दुआ है, सबों के लिए दुआ है। अल्लाह सबों को सुकून और इत्मीनान से रखे। अब इसको मैं टमाटर एक डालूंगी और बारीक गैस करके रखूंगी आराम से अपना बैगन गलने तक। बैगन थोड़ा बाकी रहेगा गलने, तब मैं डालूंगी Tilkut. अब इसको ढक्कन करके बारीक गैस करके रखी हूँ। मेरा बेटा आया है तो उसने झींगे लाए, तो उसने शप्टी रख के लाए, और हम कोकनी लोग शप्टी निकालते हैं, मगर वो बोल रहा है रखो मम्मी उससे टेस्ट बढ़ता है। चलो उसके मुताबिक आज कर रही हूँ। ये टाइगर है, आज ये पका रही हूँ, उसका सालन बना रही हूँ। ये नेक्स्ट टाइम मैं जो भी बनाऊंगी मैं आपको दिखाऊंगी इंशाल्लाह। ये देखो ऐसा पानी खुद ब खुद छुटता है। अब आग आग थोड़ी फास्ट करूंगी। देखें हो गया अपना बैगन, थोड़ा और होना है तो और ढक के रखूंगी। पाँच मिनट में, दो मिनट में हो जाएगा, हो गया है। Tilkut का करते हैं तो कोई कोई हल्दी नहीं डालता, मगर मैं हल्दी डालती हूँ क्योंकि हल्दी फायदेमंद भी है और एंटीबायोटिक भी है। पता है अभी थोड़ा बाकी है बैगन होने, तभी अपन Tilkut डालने का, यानी वो Tilkut अंदर जज्ब अच्छे से होता है। अभी पाँच मिनट में ये सब हो जाएगा, मगर Tilkut डाल रही हूँ। Tilkut अपनी क्वांटिटी के मुताबिक डालने का और आपको कम ज्यादा उस मुताबिक डालने का। और मैं डाल रही हूँ चार चाय की चम्मच भर के Tilkut. देखो अब इसको मिक्स करने का, मिक्स करके ढक्कन मार के दो तीन मिनट रखूंगी और फिर आपको परोस के दिखाऊंगी सब होने के बाद। और भी Tilkut अब पकने के बाद अंदर जज्ब होके ज्यादा दिखेगा, यानी उसका कलर और बढ़ेगा।
देखो अपना Tilkut का बैगन हो गया। उस पर डाल रही हूँ कोतंबीर। आप चाहे तो करी पत्ता भी डाल दे, मगर करी पत्ता मेरे मैं हम हर चीज़ में डालती हूँ, मगर अभी जो करी पत्ता है वो पुराना है इसलिए नहीं डाल रही हूँ, वो थोड़ा रंग बदल गया है। अब इसको एक चम्मच मारूंगी, मिक्स सिर्फ करूंगी, वो भी आहिस्ता से मिक्स करने का, यानी अपना बैगन टूटे ना, टुकड़े अखे के अखे नरम रहते हैं मगर अखे के अखे रहते हैं। ये देखो बंद करके अब रख दूंगी इसको। हो गया अपना बैगन। आज मेरे बेटे ने बेलापुर में जेठी पे जाके मच्छी लाई। <laughs> ये देखो क्या बड़ा बड़ा सब कर दिया है, इंसान कैसा पूरा पूरा आँख खुला खाएगा। मगर मेरे तकलीफ के लिए वो आके लगाए, मुझे बताया भी नहीं, और लेके आया वहां से साफ करके टुकड़े करके, और आके धोने के बाद फिर मेरे सामने जा दूसरे घर से आया और रखा। ये देखो मम्मी, मैंने आपके लिए सरप्राइज दिया हूँ कि अच्छे से मच्छी भी लाया, अच्छे से टुकड़े भी किए और धोके भी आपको लाई हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे अल्लाह से दुआ है अल्लाह हर माँ को औलाद दे और हर घर को हर इंसान को आबाद और खुश रख। मगर मैं ये मच्छी आज नहीं बनाऊंगी, दूसरी बार बनाऊंगी तब आपको दिखाऊंगी। उसको उठाकर फ्रिज में रख रखी रख रही हूँ, फ्रीजर में। और ये पापलेट लाए उसने, ये भी ऐसे अच्छे से साफ वाफ करके लाए। मैंने दो बार अपने पानी से एक बार धो के ली, क्योंकि बच्चे का साफ करना और अपना साफ करना अलग रहता है। ये देखो इसको भी ऐसे करके बराबर, इसको आज फ्राई करूंगी और जो झींगे दिखाऊं उसकी सालन बनाऊंगी। अब मैं आपको सब दिखा रही हूँ। आज ये सब मच्छी झींगा पापलेट देख के मुझे मरहूम मेरे अब्बा की याद आई। अल्लाह उन्हें और हर मरीज को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता करे और हम सबों का भी वक्त आयाम पर ईमान पर खात्मा हो और हर एक को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता करे और मगफिरत फरमा मेरे मौला। मैं बहुत खुश हुई कि सेम वैसे ही बड़े बड़े टुकड़े सब वैसे ही करके लाए, यानी कुछ ना कुछ मेरे अब्बा की उसमें है बात। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अब्बा बहुत ही नेक, बहुत ही अच्छे इंसान थे। ये मच्छी फ्राई करने के लिए मसाला ले रही हूँ, मगर ये बहुत सारा मसाला मैंने तैयार की हूँ, क्योंकि मुझे ये सालन में भी झींगे के हल्दोनी बोलते हैं कोकनी लोग, आप सालन बोलते हो कुछ भी बोलते हो, मगर वो बनाने का इसलिए ज्यादा की हूँ। इसमें डाली हूँ लाल मिर्ची पाउडर, लहसुन, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा और थोड़ा सा हींग और थोड़ा अपने मेथी के सूखे मेथी का पाउडर, ये सब पीस कर बारीक की और उसमें दो मीडियम साइज के टमाटर डाली, इसमें हल्दी भी डाली हूँ। हाँ, अब इसमें मसाला डाल रही हूँ क्वांटिटी के मुताबिक। तीन टेबल स्पून मसाला जा रहा है।
इसमें डाल रही हूँ एक टेबल स्पून नमक, क्योंकि अपना क्वांटिटी ज्यादा है, आप अपने क्वांटिटी के मुताबिक और टेस्ट के मुताबिक नमक डालते रहो। इसमें थोड़ा सा अजवाइन डाल रही हूँ, एकदम थोड़ा। अब इसको अच्छे से लगा के रख रही हूँ पाँच मिनट के लिए। पाँच नहीं दस मिनट जाएंगे, तब तक अपना सालन बना रही हूँ। ये तब एब्जॉर्ब होगा, जज्ब होगा अंदर, और फिर ये भी मैं आपको फ्राई करके दिखा रही हूँ। ये झींगे हैं, इसमें नमक डाल रही हूँ क्वांटिटी के मुताबिक। मैं एक चाय की चम्मच भर के डाल रही हूँ, आप अपने पसंद से अपने क्वांटिटी के मुताबिक डालो। और ये मसाला जो मैंने आपको बताई अभी, जो जो उसमें डाली वो बताई हुआ है, ये उसी मिक्सी में पानी डाल के हिला के ले रही हूँ। तेल मैं इसमें डाल रही हूँ चार टेबल स्पून, आप चाहे तो ज्यादा कम कर सकते हो। अब इसको दस मिनट पकाऊंगी, फिर मैं आगे उसमें जो जो डालूंगी वो आपको दिखा रही हूँ। उसके साथ कोकनी पीली खिचड़ी बोलते हैं, हमारे इधर मूंग दाल वाली खिचड़ी बोलते हैं, आप कुछ भी बोलो मगर होती है बहुत टेस्टी। इसमें एक छोटा सा प्याज ली, चार लौंग डाली, छह सात काली मिर्ची डाली और तेल डाली। तेल आप कम ज्यादा कर सकते हो, इस जगह आप ताज़ा घी भी डाल सकते हो, मगर मेरे बच्चे देसी घी ऊपर से लेते हैं खिचड़ी खाते वक्त, इसलिए मैं तेल डालती हूँ। ये देखो, ये चावल है एक किलो, इसमें डाल जाएंगी सौ ग्राम। देखो अपना चावल थोड़ा नरम होने के बाद, अरे चावल बोल रही हूँ, अपना प्याज थोड़ा नरम होने के बाद चावल धो के निथोड़ के उसमें डालने का, डाल और चावल थोड़ा भूनने से वो भुनेली खिचड़ी बहुत बेहतरीन लगती है और बहुत अच्छी रहती है वो छोटी छोटी। ना भुने वैसा जल्दी हो जाए तो भी अच्छी आती है, कोई बात नहीं, मगर आपको बताना है तो मैं प्रॉपर अच्छे से कर रही हूँ। भुनने के लिए ही आधी चम्मच हल्दी डाल रही हूँ। भूनते भूनते इसमें एक टेबल स्पून मैंने नमक डाला। आप अपने क्वांटिटी के मुताबिक और टेस्ट के मुताबिक नमक डालो। दो तीन मिनट मैंने इसको भुनी। अब इसमें पानी डाल रही हूँ। पानी ठंडा भी डाल सकते हो, गर्म भी चलता है। हाँ? और पा, पानी का हिसाब मैंने आपको बहुत बार दी हूँ। अगर पुराने चावल हो और एक गिलास चावल हो तो उसको दो गिलास पानी डालो, और मीडियम हो तो दो गिलास के लिए एक गिलास के लिए डेढ़ गिलास पानी डालो, और एकदम नए हो तो एक गिलास के लिए एक गिलास ही पानी डालो। अब इसको पकाऊंगी सूखते वक्त, तो फिर मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखो दस मिनट अपना सालन पक गया। अब इसमें डाल रही हूँ आम्बोस्ती। आम्बोस्ती तीन डाल रही हूँ मैं, आप अपने क्वांटिटी के मुताबिक आम्बोस्ती डालो। आम्बोस्ती ना हो तो कोकम डालो, कोकम नहीं हो तो इमली डालो, और इमली ना हो तो कुछ भी ना डाले तो भी टमाटर से टेस्ट आता है। ये देखो फ्राई पैन में मैंने तेल गरम करके रखी। अब इसमें अपनी मच्छी डाल रही हूँ तलने के लिए। ये देखो अपना आम्बोस्ती डालने के बाद पाँच मिनट पक गया, आम्बोस्ती की खटास निकल गई। अब इसमें डाल रही हूँ एक नारियल के हिसाब का पाउडर का दूध बनाई हूँ। एक इधर अपनी खिचड़ी भी पक रही है, एक इधर मच्छी फ्राई कर रही हूँ, बैगन की शाक और रोटी हो गई। अब इसमें पूरा ये दूध जा रहा है एक बड़े से नारियल का। पता है दस लोगों का खाना है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत हो जाता है दस लोगों के लिए। इसको पलटी कर रही हूँ, एक साइड से अपने अच्छे से हो गए। अब दूसरे साइड से भी इसको फ्राई करूंगी। तब तक अपनी खिचड़ी भी हो रही है, हल्दोनी भी हो रहा है, सब हो रहा है। अब अपने ये हो गए, ये निकालूंगी, दूसरे फ्राई करके लूंगी और एक बार ही मैं आपको सब प्लेटिंग करके दिखा रही हूँ। अब अपनी खिचड़ी का पानी बराबर नाप का हुआ, उसको दम पे रख रही हूँ। तीन मिनट के लिए दम पे रखूंगी, फिर आपको प्लेटिंग करके दिखा रही हूँ। ये देखो, ये होने के बाद ऐसे साइड से ऐसा थोड़ा करने का, क्योंकि बड़े बड़े हैं और अपने पास तेल अपने कम डाले हैं, क्योंकि नॉन स्टिक तवा है, तो ऐसा करने का, थोड़ा करने का और फिर निकालने का।
मम्मी की आइडिया देखो, मतलब पक्के से पकड़ने को मत।
देखो अपन जब तलते हैं ना मच्छी, दूसरी मच्छी डालने की है तो पहला मसाला ऐसा निकाल के लेने का, खाने में बहुत अच्छा लगता है, रोटी के साथ भी चावल के साथ भी। ऐसे छोटे से बर्तन में रखने का, अपना औरत जब खाने लगे तो वो लेने का, और मच्छी पर डाले ना तली हुई तो भी अच्छा लगता है। देखो अब दूसरी मच्छी डालूंगी। ये देखो अपना हल्दोनी सालन जो भी बोलो हो गया। इसमें कोतंबीर हो तो डालो, नहीं तो कोतंबीर कोकनी चीज़ों को कोतंबीर मिर्ची की जरूरत नहीं, इतनी वो टेस्टी रहती है, क्योंकि नारियल की दूध की चीज़ हर चीज़ मुझे पसंद और अच्छी भी लगती है। आप करते होंगे, आपको भी पता है। आज मैं आपको सब अब परोस के दिखा रही हूँ। देखो अपनी खिचड़ी भी हो गई, छोटी छोटी अच्छे से देखें।
ये अपना कोकनी हल्दौनी, ये देखो आज बेटे के बराबर रख के मैंने भी शपुट रख दी हूँ। <laughs> ये देखो अपना कोकनी कम्बो हो गया। <laughs> बहुत मजेदार है, टेस्टी है, हेल्दी है। अल्लाह मेरे दानिश को हमेशा जैसे वैसा ही रखे, कभी कोई बदल ना हो। अल्लाह हर बच्चे को अपने वालिदैन का वफादार फरमाबरदार बना दे। मैंने सिर्फ खाना पकाई, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चे ने सब कुछ किया, यहाँ तक कि मेरे हाथ में लगा था प्याज वगैरह भी काटने काट के दिया सब, अल्हम्दुलिल्लाह। देखने के लिए बहुत सारा शुक्रिया, जज़ाए खैर, अल्लाह हाफिज।